आज हम सीखेंगे मोबाइल से थेटर की ओनलाइन मूवी टिकेट कैसे बुक करें अगर आप लोग फर्ष्ट डे फर्ष्ट शोर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखना इस वीडियो में सीखाऊंगा आप लोग टॉकिज की ओनलाइन मूवी टिकेट कैसे बुक कर सकते हैं और इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि RR R मुवी 25 को लौँच होरी है उसकी टिकेट आप लोग अभी से बुक कर सकते हैं अब यहाँ पर आप लोगों को टिकेट बुक करने के लिए एक अप्लिकेशन की जरूरत पड़ेगी तो आप लोग बुक माइशो अप्लिकेशन प्लेश्टोर पर सर्च करके इंस्टॉल कर लीजिए देन उसको ओपन कर लेना है ओपन करनेक बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपके सामने पेज आ जाएगा तीन ओप्शन से इसके अंदर आप लोग साइन अप कर पाओगे चलिए यहाँ पर मैं मोबाइल नमबर से साइन अप कर लेता हूँ सो हमने यहाँ पर हमारा मोबाइल नमबर डाला केंटिन्यू पर हमने क्लिक करा देन मेरे मोबाइल नमबर एटोमेटिक ओटीपी यह ले लेगा ओटीपी लेनेक बाद कुछ इस तरीके से आपके सामने पेज आ जाएगा अब यहाँ पर अगर आपके आसपास कोई थेटर है सो आपको detect my location पर क्लिक करना है अगर आप लोग कोई city में जाके movie देखना चाते है सो select manually पर क्लिक कर लेना है अभी मेरे आसपास कोई थेटर नहीं है सो मैंने select manually चूश कर लिया हूँ अब आप लोगों को आप जो भी city जाना चाते है वो यहाँ पर देख लिजिए या फिर साज बार में type कर लिजिए आपकी city मैं जा रहा हूँ मुंबई सो मुंबई को मैं click कर लेता हूँ तो मुंबई में मुझे कहा पर movie देखना है सो यहाँ पर हम select करेंगे मुंबई western इस पर मैंने जैसे ही click करा click करने बाद देख लिजिए अभी यह movie है बच्चन पंडे यह cinema में आ चुकी है सो इस movie को अगर आप लोग देखना चाते हैं तो simple सा इसको book कर सकते हैं अब जैसे कि मैं बता रहा हूँ rr movie को कैसे आप लोग पहले से book कर सकते हैं जो 25 you को launch होने वाली है सो see all पर आप लोग click कर लेना see all पर जैसे ही click करोगे नीचे side में आप लोगों को rrr movie देखने को मिल जाएगी या फिर आप लोग यहाँ पर search बार में भी movie को search कर सकते हैं अब यहाँ पर rr movie को हम यहाँ पर select कर लेते हैं then select करने के बाद देख लिजे कुछ इस तरीके से आपके सामने page आजाएगा अब यहाँ पर risky release date दिखाई जारी है 25 you March को launch होने वाली है और नीचे आपको एक option मिलता है book ticket का so simple सा book ticket पर आप लोग click कर लिजे अब यहाँ पर देख लिजे 3D, 2D इस तरीके से option मिल रहा है मतलब कि 3D में अगर आप लोग movie देखना चाहते हैं उसका जो experience से थोड़ा ज़्यादा better आप लोग को मिलेगा लेकिन price भी आप लोग को amount भी ज़्यादा पे करना पड़ेगा और 2D में जो अगर आप लोग movie देखते हैं उसका experience थोड़ा सा 3D से कम रहेगा लेकिन movie की ticket भी आप लोगों को budget उसका जो है कम देखने को मिलेगा चलिए हम 3D की book करेंगे सो simple सा हमें हिंदी और तेल्गू दो language मिलते हैं अगर आप लोग Hindi language में book करना चाते हैं तो हिंदी के नीचे 3D को click कर लीजिए दें click करने के बाद देख लीजिए कौन सी date को अगर आप लोग movie देखेंगे वो यहाँ पर उपर date मिल जाएगा date को आप लोगों को select कर लेना है आप लोग ने जो location select करा है वहाँ से आप जहाँ पर ठैरोगे या फिर जहाँ पर भी आप हो वहाँ पर आसपास जो भी cinema hall है वो आप लोग को देखने को मिल जाएगा तो cinema hall का जो location है वो कैसे देख सकते हैं वो पहले देख लीजिए उसके बाद आप लोग ticket book करिए तो info वाला option मिलता है जो पहला cinema hall है वहाँ पर info देखने को मिलता है इस पर click करिए इस पर click करने बाद देख लीजिए ये कहाँ पर है location वगरे सारा कुछ आ गया है इसका address भी आ गया है और ऐसे करकर के आप लोग अपनी जो भी location है उसके पास जो भी cinema hall है उसकी ticket book कर लीजिए अब ये नीचे में click करूँगा तो इसका location देख लीजिए ये आ गया है और नीचे का cinema hall है इस पर हम click करेंगे तो ये आ गया है अब जो भी अगर आप लोग जिसके भी अंदर movie देखना चाते है वो select कर लीजिए अब चलिए simple सा मैं बताऊँगा आप लोग ticket कौन से मतलब की कौन से time को book करना चाते है अब इसका show time आ गया है सुबह के 8 बज़े ये चालू होगा फिर उसके बाद next show इतने member हो, movie देखने जा रहे हो तो उस तरीके से यहाँ पर number आएगा आप उस तरीके से number select कर लीजिए अगर आप लोग single person है एक पर करिए, अगर दो है तो दो पर करिए, चलिए मैं single हूँ तो एक कर लेता हूँ click then let select seat पर हम click कर लेते हैं अब यहाँ पर बहुत सारी seat आगे देख सकते हैं, अगर आप लोग जितने pass screens के रहोगे उतना आपका जो amount कम रहेगा और ज्यादा better अगर आप लोग movie का experience चाते हैं तो आप लोग last seat select करिए देन यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर पूरा जो भी seat आप लोग लोगे उसकी price भी देखने को मिलेगी सबसे last note में मिलेगी 820 की उसके बाद धीरे से आओगे 530, 510, 470 तो हम middle ले लेते हैं यह 530 वाली premium और यह theater का देख लिजए icon भी आप लोग को देखने को मिल जाता है इस तरीके से theater रहेगा आपका और theater से आप लोग किस side बैठना चाते हैं वो beach की पूरी book हो गई है अब मुझे यह पीछे की भी नहीं मिल रही है तो यहाँ पर हम premium नहीं लेंगे मुझे beach में से देखना है तो यहाँ पर हम यह 12 number select कर लेते हैं अब मुझे 530 रुपए pay करना पड़ेगा तो आप लोगों को paper click करना है जैसे ही आप लोग paper click करोगे finally कुछ इस तरीके से आपके सामने option आ जाएगा अब open हो जाएगा अगर आप लोग movie देखते देखते कुछ कहाना चाते हो so finally आपका जो order है आपके seat पर आ जाएगा so यहाँ पर आप लोग वो select कर लीजिए अगर कुछ नहीं चाहिए तो इसको skip कर सकते है जैसा कि coke है coke को अगर आप लोग add करोगे तो एक item add हो गया है अगर यह add करोगे तो इस तरीके से add हो गया है मैं कुछ नहीं चाहता हूँ so हम यहाँ पर skip कर देते है skip करने के बाद आप देख लिजे यह mobile number है और मुझे एक email डालना है जिस पर मेरी ticket जाएगी so यहाँ पर हम एक email डाल देते है इस तरीके से अब यहाँ पर update details पर मैं click कर लेता हूँ then update details पर मैंने जैसे click करा देख लिजे RRR movie है मेरी 3D में मैंने book करा 25 March को show time है रात के 10 बच के 35 मिनट पर ठीक है अब आप लोग यहाँ पर ticket की price देख सकते है 530 रुपई दिखा जा रहा है और convention जो fee है वो आप लोगों को 59 इस तरीके से movie पूरी मेरी 590 मतलब की 590 रुपई की movie बन चुकी है अब आप लोगों को एक काम और करना है unlock offer है इस पर click करके देखना है क्या आपको कोई offer मीला है तो इस पर मैं click करता हूँ और हम देखेंगे कोई सा offer है क्या तो अभी कोई यहाँ पर offer नहीं है reward पर मैं click करूँगा तो देख लिजे यह point बगरे दिखा जा रहा है और wallet पर हम click करेंगे तो देख लिजे wallet पर मुझे offer मिल रहा है मतलब कि अगर मैं paytium से pay करता हूँ 5000 cashback point मिलेगे movie week से करता हूँ तो 200 रुपए तक मुझे cashback मिल सकता है और यहाँ पर देख लिजे 590 यह मेरा देखने को मिल रहा है amount payable अब यहाँ पर हम हमारा जो भी mobile wallet है अगर आप कोई UPI से payment करना चाते हैं तो UPI select कर लिजे mobile wallet आपके इसमें अगर कोई install ए पेटियम वगरे तो उससे आप लोग आसानी से कर सकते हैं चलिए मैं UPI से करता हूँ तो यहाँ पर हमारा जो पेटियम है हम चूज कर लेते हैं और यहाँ पर जैसी पेटियम पर चूज करा तो देख लिजे 590 book my show आ चुका है अब जैसे मैं pay per click करूँगा तो finally मेरी जो ticket है वो book हो जाएगी और book होने के बाद मेरे email पर ticket सेंड कर दिया जाएगा तो इस तरीके से book my show को use करके आप लोग online theater की movie ticket book कर सकते हैं उमिद करता हूँ वीडियो जो आप लोग को काफी जादा पसंद आई होगी अगर वीडियो में कुछ समझ में नहीं आया हो प्लीज कमेंट में मुझे वो topic सजेस्ट करिए वहाँ पर लिख कर दीजिए मैं finally उसका reply कर दूँगा उमिद करता हूँ वीडियो जो आप लोग को काफी पसंद आई होगी मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वन्दे मातरम